योगी जी के शासन वाले उत्तर प्रदेश में माफियाओं का राज खत्म हो गया है, कानून का शासन आ गया है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने ज़मीन पर कब्जा करने वाले लोगों को सबक सिखाना शुरू कर दिया है, सबको सबक सिखा दिया है, इतना सबक सिखा दिया है कि ये शायद जाकर अब छुप गए हैं, ये दिख नहीं रहे हैं। तो फिर सवाल ये है कि ज़मीन हड़पने जैसी और ज़मीन कब्जाने जैसी तस्वीरें, दावे आखिर क्यों किए जा रहे हैं? समाजवादी पार्टी के नेता ने एक ट्वीट किया है दोस्तों, और ये जो ट्वीट है ये थोड़ा चौंकाने वाला है जो कि उस वीडियो में दिख रहा है। इन्होंने एक वीडियो शेयर किया है, अगर वो वीडियो सच है जो वीडियो में दिख रहा है तो सवाल पूछा जाना ज़रूरी है। आखिर ये ट्वीट किसने किया और वीडियो जारी करते हुए दावा क्या किया गया है, दोनों इस खबर में हम आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the VPN TV. Samajwadi party के नेता आईपी सिंह ने एक ट्वीट किया है जहां इन्होंने लिखा है कि उत्तर प्रदेश में सरेआम गरीब, वंचित, शोषितों, शोषितों की हत्याएं हो रही हैं, किसी नागरिक की जान सुरक्षित नहीं है। बड़बोले उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य का क्षेत्र है, खुद जमीन कब्जा करते वीडियो आई है, लोग डर से यूपी छोड़ रहे हैं। लखनऊ में मंत्री के घर में उसके बेटे की पिस्टल से हत्या हुई, मामले को रफा दफा कर दिया गया। इन्होंने कई सारे मामले एक साथ बताए हैं अपने इस ट्वीट में। आगे एक और मामले का, लास्ट वाले मामले का जिक्र करेंगे, लेकिन इन्होंने जो वीडियो शेयर किया है उसमें क्या कुछ दिख रहा है आपको सबसे पहले दिखाते हैं। इनका दावा है कि ज़मीन कब्जाई जा रही है गरीब लोगों की। दोस्तों वीडियो में क्या दिख रहा है, वीडियो दिखाते हैं आपको, वीडियो देखिए। तो जैसा वीडियो में देखा जा सकता है कि जो लोग झुग्गी झोपड़ी लगाकर बाहर खाट बिछाकर अपनी गुजर बसर कर रहे हैं, जिनके पास शायद रहने खाने को भी शायद उनके पास भरपूर पैसा ना हो, उनको हटाया जा रहा है। जो वीडियो में दिख रहा है हम वही आपको बता रहे हैं दोस्तों। अब देखिए, हो सकता है इस दावे में सच्चाई ना भी हो, हो सकता है इस दावे में सच्चाई हो। अगर सच्चाई हुई तो क्या यूपी की सरकार इस बात को स्वीकारेगी कि यूपी में वाकई गरीबों को परेशान किया जा रहा है? अब सोचिए, एक मामले का जिक्र और किया गया है यहाँ पर, जिसका जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में किया था कि मैं आगे आपको बताऊंगी। इन्होंने जिस मंत्री के बेटे के मामले को रफा दफा करने की बात कही दोस्तों, उस मामले को भी दबा दिया गया। कैसे, वो पूरा मामला क्या था उसको ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। दरअसल हुआ ये कि केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर के लखनऊ स्थित घर में विनय श्रीवास्तव की हत्या जुए में हुए झगड़े में हुई थी। विनय मंत्री के बेटे विकास का दोस्त था।
पुलिस ने उसकी हत्या करने के आरोप में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपियों की पहचान किस किन किन के रूप में हुई? अंकित के रूप में, अजय के रूप में और शमीम बाबा के रूप में हुई। पुलिस के मुताबिक जुए में हार जीत को लेकर यह झगड़ा हुआ था और होता यह है कि विनय श्रीवास्तव जुए में अंकित से करीब बारह हजार रुपये हार जाते हैं। जीत के बाद अंकित ने जुआ खेलने से मना कर दिया। वारदात को मंत्री के बेटे विकास उर्फ आशु की लाइसेंसी पिस्टल से अंजाम दिया गया। शव के पास से ही पुलिस ने पिस्टल बरामद कर ली। मृतक की शिनाख्त विनय श्रीवास्तव, जो कि 30 साल के थे, उनके तौर पर हुई। कहा जाता है मंत्री जी के बहुत करीबी माने जाते थे। थोड़े समय पहले इतने करीब पहुंच गए थे कि आसपास वालों को खटकने लगा, खुद मंत्री के बेटे को खटकने लगा। तो विकास का वो दोस्त था। इसी बात को लेकर नशे में उनके बीच एक कहासुनी हो गई, जिसके बाद विनय ने बेड के नीचे से पिस्टल निकाल ली और दोनों के बीच छीना झपटी होने लगी, जिसके दौरान गोली चलने की वजह से विनय श्रीवास्तव की मौत हो गई। तो जिसकी पिस्टल से गोली चली थी, बताया यह जा रहा है वो लाइसेंसी पिस्टल थी और लाइसेंसी पिस्टल सीधे तौर पर मंत्री जी के बेटे की थी। अब वो मंत्री जी का बेटा उस समय मौजूद था कि नहीं, पुलिस ने ये नहीं बताया है, लेकिन समाजवादी पार्टी का आरोप है कि उनके पिस्टल से हुई है और हत्या भी उन्होंने ही की है, लेकिन उस मामले को रफा दफा जो है कर दिया गया। अब पूरे मामले की जांच होगी तभी पता चलेगा कि मामला, मामले में कौन दोषी है कौन नहीं है। लेकिन कहने का मतलब यही है और विपक्ष की तरफ से आरोप यही लगाया जा रहा है कि राज्य में बहुत कुछ हो रहा है जिसे छिपाने की कोशिश जो है वो ज़ोरों शोरों से जारी है। अब इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।